नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक चौबीस अप्रैल के लिए बारह राशियों का राशिफल। उससे पहले आज के दिन के जो शुभ काल जिसे हम विजय मुहूर्त भी कहते हैं वो है दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक, और अशुभ काल जिसे हम राहु काल भी कहते हैं वो है दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक। आज के दिन जो चंद्रमा है, चंद्रमा संपूर्ण दिन धनु राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि और हर्षल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा उसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आपके लिए जो आज का दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ साबित होगा। जो भी काम आपके अटके हुए हैं या फिर पेंडिंग है वो आज पूरे होते हुए नजर आएंगे। भाग्य का जो लाभ है वो आज के दिन आपको अच्छी तरह से मिल पाएगा। उसी प्रकार आज के दिन आप किसी यात्रा पर निकल सकते हो, सफर पर निकल सकते हो या फिर पिकनिक के लिए भी बाहर जा सकते हो। उसी प्रकार आपके काम की सराहना भी हो सकती है आज के दिन। तो जो आज का जो दिन है, किसी भी प्रकार के अगर काम आपको शुरू करने हैं जिसके लिए आप सोच रहे थे वो आज के दिन आपको आपके हो सकते हैं। प्रत्यक्ष रूप में काम इंप्लीमेंट करना या फिर पूरा करना वो आप आज के दिन आपका हो सकता है। आपके काम के अप्रिसिएशन भी जैसे मैंने कहा वो आज के दिन हो सकते हैं। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वह है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दिन वैसे काफी अच्छा और शुभ साबित होगा। आपके घर वालों के साथ जो भी थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशन या प्रॉब्लम चल रहे हैं पिछले करीबन पंद्रह एक दिनों से, वो थोड़े बहुत नॉर्मल होने की एक संभावना है और दिन देखा जाए तो काफ़ी अच्छा होगा। उसी प्रकार आपके जो इन लॉज है, मतलब आपके जो ससुराल के लोग हैं, उनसे भी आपको अच्छी तरह से मदद मिल सकती है। तो मेरे ख्याल से दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के लाभ भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जिस विषय पर आप सोच रहे हो, मतलब कोई भी विषय अगर आपको वो प्रत्यक्ष रूप में लाना है तो उसके संदर्भ में कुछ अच्छी या फिर पॉजिटिव घटनाएं आपके लाइफ में घट सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी मगर अगर आप आ, किसी ट्रैवलिंग के बारे में सोच रहे हैं तो वो भी आज के दिन आपके हो सकती है। और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आपके जो मित्र परिवार होंगे उनसे आज आपको बहुत ही अच्छी तरीके से एडवाइस, सलाह या फिर ऐसी कोई मदद मिल सकती है जो, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगर आपकी शादी हुई है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे आज हारमोनी बने रहेगी। तो मेरे ख्याल से दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है, खास करके आपकी जो रिलेशनशिप का जो मामला है उसमें दिन काफ़ी अच्छा और शुभ साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वह है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आपका जो आज का दिन है बहुत अच्छा और शुभ साबित होगा, खास करके करियर के मामले में। जहां पर आप काम करते हो, बिजनेस करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर आपके काम की सराहना होगी। आपको कुछ अच्छे, मतलब जिसे हम प्रमोशंस वगैरह बोलते हैं, उस प्रकार का भी कोई समाचार, शुभ समाचार आपको मिल सकता है। इसी प्रकार जो कर्क राशि के लोग नए कुछ काम के पीछे पड़े हैं या फिर नए कुछ जॉब के पीछे पड़े हैं तो उनके लिए भी जो आज का दिन है काफ़ी अच्छा और शुभ साबित होगा। आपके ओहदे के ऊपर जो काम करने वाले लोग हैं उनसे आपके काम की सराहना हो सकती है, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मेरे ख्याल से दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा और शुभ साबित होगा, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। आज के दिन आपके कुछ इन्वेस्टमेंट वगैरह भी हो सकती है। अगर आप बिजनेस में हो या फिर बिजनेस बढ़ाना चाहते हो, फैलाना चाहते हो तो वो आज के दिन हो सकता है, या फिर उसके संदर्भ में कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। तो करियर के मामले में देखा जाए तो दिन बहुत ही अच्छा और शुभ साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो मेरे ख्याल से दिन आपका आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ साबित होगा। अगर कोई काम आपको शुरुआत करना है तो वो आज के दिन कर सकते हो। यदि आप शेयर मार्केट में मार्केट में हाथ आजमाना चाहते हो तो वो भी आज के दिन आपका हो सकता है और आपके ट्रेडिंग के थ्रू आपको कुछ अच्छे लाभ भी मिल सकते हैं। तो दिन काफी अच्छा, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। किसी भी प्रकार के काम अगर आपको शुरुआत करने हैं तो वो आज के दिन आप जरूर कर सकते हो और वो काम पूरे भी हो जाएंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो घर के जो भी मामला, जो भी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस चल रहे थे या फिर थोड़ी अनबन हो रही थी, वो पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएंगे। आपके जो इन लॉज होंगे, मतलब आपके जो ससुराल के लोग होंगे, उनसे भी आज आपकी मतलब हार्मनी बने रहेगी, उनसे आपको कुछ लाभ भी मिलेगा। हालांकि आज के दिन आप थोड़ा बहुत आराम करना पसंद करोगे और आपको आराम भी मिलेगा। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे मानसिक तौर पर या फिर विचारों पर कुछ थोड़ी बहुत अनबन हो सकती है, बस वही बात है, नहीं तो दिन आपका काफी अच्छा और शुभ साबित होगा। आपके सेहत के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। उसके बाद की जो राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का आपका जो दिन है मुख्यतः तीन तो जो तीन फील्ड क्षेत्र है उसके लिए काफी अच्छा होगा। एक तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनसे थोड़े बहुत संबंध आपके जो तने हुए थे वह आज के दिन पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएंगे, उसमें अच्छी हार्मनी डेवलप होते हुए नजर आएंगे। प्रत्यक्ष लाभ जिसे हम बोलते हैं वो भी आपको मिलेगा। अगर आपने किसी का काम किया, अगर आप बिजनेस में हैं, आपने किसी का काम किया है और उसका जो लाभ है वो पेंडिंग हुआ हो रहा है, तो उसके संदर्भ में कुछ अच्छी खबर आपको आ सकती है जो कि पॉजिटिव होगी। उसी प्रकार जहां पर आप काम करते हो वहां पर भी कुछ नए आइडियाज आ सकते हैं जिसकी वजह से काम किस तरह से और अच्छी तरीके से आगे बढ़ाया जाए इसके बारे में कुछ अच्छे विचार या फिर आइडियाज या फिर तरकीब आपको मन में आ सकती है। अगर आप उसे इंप्लीमेंट करते हो तो आगे जाकर उसमें सफलता आपको जरूर मिलेगी। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित रवि के रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। पिछले करीबन दो तीन दिनों में आप जहां पर काम करते हो वहां पर की परिस्थितियां जैसे आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं थी, मतलब थोड़े बहुत प्रॉब्लम, थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशंस वगैरह चल रहे थे, आपकी अनबन भी हुई थी। लेकिन आज का जो दिन है वो जो सभी बातें हैं वो पूरी तरह से डिलीट कर देगा और कुछ अच्छा माहौल जहां पर आप काम करते हो वहां पर डेवलप हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका जो मूड होगा वो भी काफी अच्छा होगा, आपके काम की सराहना भी हो सकती है। खास करके जो जो लोग जो वृश्चिक राशि के व्यक्ति काम करते हैं, जॉब करते हैं, उनके लिए देखा जाए तो उनके जो सीनियर पर्सन रहेंगे या फिर ऑफिसर्स रहेंगे उन उनसे आपको कुछ वाहवाह मिल सकती है या फिर आपके काम की अप्रिसिएशन हो सकती है। उसी प्रकार इन्वेस्टमेंट के बारे में भी आज आप कुछ डिसीजन ले सकते हो। फैमिली के ऊपर खर्चे होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो आपका दिन है बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ साबित होगा। जो भी बातें मतलब आपकी पेंडिंग थी वो पूरी होती हुई नजर आएगी। जिस काम के बारे में आपने सोचा था वो काम नहीं हो रहे थे उसके बारे में कुछ शुभ समाचार भी आपको मिल सकते हैं। धनु राशि के जो व्यक्ति शेयर से डील करते हैं उनके लिए भी कहा जाए तो मेरे ख्याल से आज का जो दिन है आपके लिए लकी डे साबित हो सकता है। मुझे पता है कि आपकी जो राशि है वह राशि साढ़े साती में चल रही है और ग्रहण भी आपके राशि में होने जा रहा है, तो फिर भी आज का जो दिन है आपके लिए काफी शुभ समाचार लाएगा। और आर, आज का जो दिन है उसमें आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफी अच्छा होगा। आपकी राशि हमेशा कॉन्फिडेंस में रहती है, तो आज का अगर दिन देखा जाए तो सभी मामलों में काफी अच्छा और शुभ साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वह है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के चतुर्थ भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा लाभ केंद्र योग करने जा रहा है। तो मोटे तौर पर देखा जाए तो आज आपको प्रत्यक्ष रूप में ऐसे कोई लाभ नहीं होगा, लेकिन जो आपके वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। घर के जो मामला थे जो कि तने हुए थे वो अभी नॉर्मल हो जाएंगे। घर के जो फैमिली मेंबर्स होंगे उनको आपकी जो भूमिका है वो पसंद भी आ जाएगी। तो मेरे ख्याल से उनसे उनके साथ जो भी नोकझोंक हुई थी, जो भी थोड़े बहुत प्रॉब्लम खटास आई थी आपके रिश्तों में, वो नॉर्मल होने की काफ़ी अच्छी संभावना बन रहे। तो दिन वैसे देखा जाए तो रिलेशनशिप के मामले में आपके लिए काफ़ी अच्छा और शुभ साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो बहुत बहुत ही अच्छा और शुभ दिन आपके लिए साबित होगा। आप जहां पर आप काम करते हो, खास करके मतलब जो भी आपका करियर है, अगर आप काम करते हो या फिर व्यवसाय करते हो तो वहां पर आप आपके काम से आप दिखा दोगे कि आपकी जो भी मान्यताएं हैं या फिर आपकी जो भी क्रेडिबिलिटी है वो आप दिखा दोगे, जिसकी वजह से आपके काम की अच्छी एप्रिसिएशन हो जाएगी। कुछ अच्छे आइडियाज आप काम के लिए उपयोग में लाओगे या फिर कुछ अच्छी बातों के लिए आप सोच रहे सोच रहे थे तो वह बात आपके लिए प्रत्यक्ष रूप में हाजिर हो जाएगी। किसी किसी बात के लिए, किसी लेटर के बारे में, किसी ईमेल के बारे में आप सोच रहे थे कि ये ईमेल आपको आ जाए तो आपका काम बन जाएगा। डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर आप सोच रहे तो वो उसके लिए आज का जो दिन है काफी अच्छा और शुभ साबित होगा। तो मेरे ख्याल से इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित रवि और हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित शुक्र और बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो बहुत बहुत अच्छा और शुभ दिन आपके लिए साबित होगा। खास करके आज के दिन कुछ इन्वेस्टमेंट के बारे में आप कुछ नया सोचोगे या फिर इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ निर्णय लोगे जो कि बहुत ही शुभ साबित होगी। मतलब आगे जाके उसके जो लाभ है आपको मिल सकते हैं। आज के दिन आप फैमिली के ऊपर भी खर्चा कर सकते हो। बेसिकली आज का जो दिन होगा पूरी तरह से आप फैमिली के लिए डेडिकेटेड कर दोगे। तो मेरे ख्याल से दिन आपका काफी अच्छा है। जहां पर आप काम करते हो वहां पर की जो परिस्थितियां हैं वो भी काफी अच्छी और शुभ साबित होगी। आपके काम की अच्छी तरह से एप्रिसिएशन भी हो सकती है। तो मेरे ख्याल से इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। करियर के मामले में देखा जाए तो दिन आपका बहुत ही अच्छा शुभ साबित होगा। जो लोग का, मतलब नौकरी बदलना चाहते हैं, किसी और अच्छी नौकरी की तलाश में है, तो उनके लिए भी ये जो दिन है आज का चौबीस अप्रैल का आपके लिए काफी अच्छा और शुभ साबित होगा।
तो दोस्तों, ये था चौबीस अप्रैल के लिए बारह राशियों का राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, उसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।